नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Oppo F seventeen Pro versus Xiaomi Redmi Note ten का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो Oppo F seventeen Pro में सिक्स पॉइंट थ्री इंच जबकि Redmi Note ten में सिक्स पॉइंट थ्री वन इंच की लेंथ मिलती है, जो कि सेम जैसी ही है। विड्थ की बात करें तो Oppo F seventeen Pro में टू पॉइंट नाइन इंच जबकि Redmi Note ten में टू पॉइंट नाइन थ्री इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो Oppo F seventeen Pro में ज़ीरो पॉइंट टू नाइन इंच जबकि Redmi Note ten में ज़ीरो पॉइंट थ्री टू इंच की थिकनेस मिलती है, जो कि Oppo F seventeen Pro से ज़्यादा है। अब बात करते हैं वेट की तो Oppo F seventeen Pro में एक सौ चौंसठ ग्राम्स जबकि Redmi Note ten में एक सौ अठहत्तर पॉइंट आठ ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि Oppo F seventeen Pro से ज़्यादा है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Oppo F seventeen Pro में सुपर A M O L E D जबकि Redmi Note ten में A M O L E D की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही बीस रेशियो नौ मिलता है। बात करें डिस्प्ले साइज़ की तो दोनों फ़ोन में सेम ही सिक्स पॉइंट फोर थ्री इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन दोनों फ़ोन में सेम ही ten eighty by two thousand four hundred मिलता है। Screen to body ratio Oppo F seventeen Pro में चौरासी दशमलव पाँच प्रतिशत जबकि Redmi Note ten में तिरासी दशमलव पाँच तीन प्रतिशत मिलता है। बात करें P P I density की तो दोनों फ़ोन में सेम ही चार सौ नौ पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि मोबाइल फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो Oppo F seventeen Pro में चार कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera देखने को मिलता है। और Redmi Note ten की बात करें तो इसमें भी हमें चार कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera, macro camera और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो Oppo F seventeen Pro में ग्यारह डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और Redmi Note ten की बात करें तो उसमें आठ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं।
अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो Oppo F seventeen Pro में डुअल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि नौ डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और Redmi Note ten में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें छह डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले C P U, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। G P U की बात करें तो Oppo F seventeen Pro में पावर जी एम नौ चार चार छः जबकि Redmi Note ten में Mali G seventy six M C four मिलता है। चिपसेट की बात करें तो Oppo F seventeen Pro में MediaTek Helio P ninety five और Redmi Note ten में MediaTek Helio G ninety five मिलता है। बात करें रैम की तो Oppo F seventeen Pro में आठ गीगाबाइट की रैम मिलती है, जबकि Redmi Note ten में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें छह गीगाबाइट छह गीगाबाइट रैम मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो Oppo F seventeen Pro में एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट की स्टोरेज मिलती है, जबकि Redmi Note ten में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें चौंसठ गीगाबाइट एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज मिल जाती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो Oppo F seventeen Pro में अप टू दो सौ छप्पन गीगाबाइट्स जबकि Redmi Note ten में अप टू पाँच सौ बारह गीगाबाइट्स है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो Oppo F seventeen Pro में Android V ten Q जबकि Redmi Note ten में Android we eleven देखने को मिलती है। Battery Oppo F seventeen Pro में चार हज़ार पंद्रह एम ए एच जबकि Redmi Note ten में पाँच हज़ार एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही तीन कलर्स ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Oppo F seventeen Pro में एक ही वेरिएंट देखने को मिलता है, जो कि आठ गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ अठारह हज़ार तीन सौ नब्बे रुपीस में मिल जाता है। वहीं अगर बात करें Redmi Note ten की तो उसमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि छह गीगाबाइट रैम चौंसठ गीगाबाइट स्टोरेज के साथ चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस, छह गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो दोनों फ़ोन में पाँच फ़ायदे और तीन नुकसान देखने को मिलता है।
फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में Oppo F seventeen Pro आगे है, मेन कैमरा में Redmi Note ten आगे है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में Oppo F seventeen Pro आगे है, परफॉर्मेंस में Redmi Note ten आगे है। दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Xiaomi Poco X three Pro है जो कि बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिलता है। दूसरा Samsung Galaxy F twenty two है जो कि चौदह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में मिलता है। तीसरा OnePlus Nord two है जो कि चौंतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिलता है। और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Realme Narzo thirty five G है जो कि तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीज़ में मिलता है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।